Good morning student. Today is our maths period and we are going to start exercise 10.2. So student open your maths book page number 182. So student page number 182 पे हमारी Exercise-10.2 है। इसका क्वेश्चन नंबर 1 हम रीड करते हैं। Write the following using AM और पीएम। अब इस क्वेश्चन का ए नंबर का क्वेश्चन देखिए बच्चों। ए नंबर का क्वेश्चन है, हाँ, इलेवन ओ क्लॉक एट नाइट। बच्चों रात के इलेवन ओ क्लॉक को हम जब बोलते हैं तब क्या उसके आगे क्या लगाते हैं? पीएम लगाते हैं कि एएम? हम्म, पीएम लगाते हैं, है ना, क्योंकि मिडनाइट का ट्वेल्व टू आफ्टरनून का ट्वेल्व, इसके आगे हम क्या लगाते हैं बच्चों? हाँ, फिफ्टी नाइन, है ना। मिडनाइट का ट्वेल्व टू आफ्टरनून का फिफ्टी नाइन हम इसके आगे एएम लगाते हैं। और twelve afternoon to midnight twelve, midnight fifty nine तक क्या लगाते हैं? हाँ, पीएम लगाते हैं, है ना। तो ये मिडनाइट का इलेवन है, है ना, ये इलेवन ओ क्लॉक, तो क्या लिखेंगे हम यहाँ पे? पीएम। ओके, ठीक बच्चों। इसी तरह से B number one forty five in the afternoon, है ना, ट्वेल्व बजे के बाद, हाँ, पौने दो, तो क्या होगा? हम इसे भी क्या रीड करेंगे? पीएम, है ना। इस तरह से बच्चों ये दो क्वेश्चन मैंने आपको समझा दिए हैं और इसका एएम पीएम लिखवा दिया है। अब अभी आगे के दो क्वेश्चन में एएम पीएम आपको लिखना है और इसकी पिक हमें ग्रुप में सेंड करना है। अब क्वेश्चन टू देखिए, give the time using AM and PM. अब ये देखिए सिक्स ओ क्लॉक हो रहा है इस घड़ी में। गेट अप फॉर स्कूल, हाँ, सिक्स ओ क्लॉक एएम, है ना, तो कितना? सिक्स ओ क्लॉक, सिक्स ओ क्लॉक। तो इसके आगे हम क्या लिखेंगे? हम क्या लिखेंगे बच्चों? हाँ, एएम, है ना। इस तरह से आपको यहाँ पे टाइम लिखना है और इसकी भी पिक हमें ग्रुप में सेंड करना है। ठीक बच्चों। अब क्वेश्चन थ्री देखिए, राइट एएम और PM to make this sentences correct. In sentences को करेक्ट बनाने के लिए हमें यहाँ पे एएम पीएम लिखना है। The sun rise at six fifteen dash today. हाँ, तो सन कब राइज होता है? सुबह होता है, तो सुबह क्या होता है बच्चों? एएम, है ना, तो यहाँ हम एएम लिखेंगे। हाँ, अब सेकंड देखिए बी नंबर का, Vandana takes breakfast at eight forty five. हाँ, हम ब्रेकफास्ट कब लेते हैं? सुबह लेते हैं, है ना, तो क्या लिखेंगे हम? एएम, है ना, इस तरह से। अब सी नंबर का देखिए, Priya goes to bed at ten PM, है ना, मैंने बोला है मिडनाइट के ट्वेल्व मिडनाइट के पहले हम क्या लिखते हैं फिर? पीएम, है ना। दोपहर के ट्वेल्व बजे से रात के ट्वेल्व बजे तक पीएम लिखा जाता है ना। फिर मिडनाइट के ट्वेल्व से आफ्टरनून के ट्वेल्व तक ए एम होता है ना। अब यहाँ पे डी नंबर का देखिए, Projesh cleans his teeth at six forty A M. Mister Malhotra is back from his office at seven P M, है ना। इस तरह से आपको फिल करना है बच्चों और इसकी पिक हमें ग्रुप में सेंड करना है। ओके, तो यहाँ पे देखिए बच्चों क्वेश्चन नंबर फोर है। बच्चों ये जो क्वेश्चन नंबर थ्री है इसे आपको आपकी कॉपी में लिखना है, हाँ ओके, और कॉपी की और बुक की दोनों की पिक हमें ग्रुप में सेंड करना है। ओके, हाँ, अब क्वेश्चन नंबर फोर देखिए, what time will it be, है ना। अब यहाँ पे ये सेंटेंस पढ़ना है और आपको बताना है कि कितना टाइम हो रहा है। ओके, कितना time, fifty minutes after eleven ten E M, है ना। इलेवन टेन के बाद फिफ्टी ए एम, है ना। तो कितना टाइम होगा बच्चों? सो स्टूडेंट यहाँ पे फिर क्या है, इलेवन ट्वेल्व ए एम के बाद फिफ्टी मिनट मतलब क्या होगा फिर twelve P M. Okay, so क्या होगा time, twelve P M. Okay, अब इसी तरह से बी नंबर का क्वेश्चन देखिए, thirty minutes before twelve midnight, midnight के मिड नाइट ट्वेल्व के पहले थर्टी मिनट्स मतलब eleven, eleven thirty P M. Okay student, इस तरह से आपको क्वेश्चन नंबर फोर के इन क्वेश्चन का आंसर इनके आगे ही बुक में ही लिखना है और इसकी पिक हमें ग्रुप में सेंड करना है। सो स्टूडेंट यहाँ पे हमने हमारी ये एक्सरसाइज कंप्लीट कर दी है। Okay, have a nice day student.